अस्सलाम वालेकुम। फाइलम्स को हम स्टडी कर रहे थे और आज के इस लेक्चर के अंदर हम थर्ड फाइलम phylum platyhelminthes को स्टडी करेंगे। दो फाइलम हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं। सो phylum platyhelminthes का सेकंड नाम क्या है? फ्लैट वर्म। उसकी वजह क्या है कि platyhelminthes ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है फ्लैट वर्म। फ्लैट यानी चिपटे, यानी इसके अंदर जितने भी आपको एनिमल्स मिलेंगे वो उनकी स्ट्रक्चर जो है, उनकी बॉडी जो है वो चिपटी होगी, बिल्कुल पतली होगी, लीफ की तरह पतली होगी। जैसे किसी चीज़ से कोई भारी चीज़ गुजार दो तो पीछे वो चीज़, जैसे कार्टून करेक्टर्स हम देखते हैं पीछे से चिपटे हो जाते हैं बुलडोज़र गुजरने से, तो इस तरीके से इनकी बॉडी होती है, चिपटी होती है। उसकी भी रीज़न है, उसकी रीज़न है, अभी हम स्टडी करेंगे। सो इनकी बॉडी क्या होती है? डार्सो वेंट्रली, यानी ऊपर और नीचे से फ्लैटेंड होते हैं, ये चिपटे होते हैं, ठीक है। सो आप कोई भी दो एग्जाम्पल जहन में रख लें ताकि आपको करेक्टरिस्टिक्स इस फाइलम की आसानी से समझ आ जाएँ, याद रह जाएँ। सो दो एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल प्लेनेरिया आप समझ लें, ठीक है, यहाँ पर डायग्राम मैंने ड्रा कर रखी है, इसे डिटेल से भी स्टडी करेंगे। और दूसरी एग्जांपल आप जहन में ले आएँ टेप वर्म। यहाँ पर सिर्फ मैंने ऊपर वाला माउथ पोर्शन बनाया है, नीचे रिबन लाइक स्ट्रक्चर होती है, चिपटे होते हैं, ठीक है। So tapeworm which is a parasite, planaria जो कि फ्री लिविंग है। ओके, अब हम चलते हैं हैबिटेट की तरफ। ये आपको कहाँ कहाँ पर मिलेंगे? ये फ्री लिविंग होते हैं, यानी इनमें कुछ फ्री लिविंग होंगे, कुछ पैरासाइट होंगे, कुछ ऐसे होंगे जो दूसरे होस्ट ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड करेंगे, कुछ ऐसे होंगे जो फ्री लिविंग होंगे। फ्री लिविंग आपको ज़्यादातर पानी के अंदर मिलेंगे, मैरीन में भी होंगे, एक्वेटिक जगह पे भी होंगे, और कुछ लैंड पर भी होंगे जहाँ पर मॉइस्ट, मॉइस्ट लैंड हम कह सकते हैं, मॉइस्ट लैंड पर भी आपको मिलेंगे, यानी ये हर जगह आपको मिलेंगे, ठीक है। फिर बॉडी सिमेट्री को अगर हम देखें तो इनकी बॉडी क्या होती है? बॉडी सिमेट्री बायलैटरल होती है, यानी एक, सिर्फ एक प्लेन से आप इनको दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हैं। और ये बायलैटरल और ये सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी आती होंगी अभी तक। बॉडी लेयर की बात की जाए तो ट्रिप्लोब्लास्टिक, यानी पिछले फाइलम के अंदर हमने देखा था डिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स थे, अब ट्रिप्लोब्लास्टिक यानी थर्ड लेयर भी इन एनिमल्स के अंदर आ गई है, यानी mesoderm भी इन, इनकी बॉडी में आ चुका है। और बॉडी कैविटी क्या होती है? अभी तक इनके अंदर सीलोम नहीं बनी, सो इसलिए ऐसे हम कहेंगे कि ये एसिलोमेट्स हैं। सो ये तीन चीज़ें आपको लाजमी आनी, आनी चाहिए, body symmetry bilateral, body layer triploblastic, body cavity acoelomates. Cellular organisation की बात की जाए, लास्ट जो फाइलम हमने निडेरिया स्टडी किया था उसमें टिश्यू लेवल था, यहाँ पर ऑर्गन इनके अंदर मौजूद होते हैं, बल्कि ऑर्गन सिस्टम भी हम कह सकते हैं। कौन कौन से इनके अंदर ऑर्गन सिस्टम आपको देखने को मिलेगा? Excretory system, nervous system and primitive type of digestive system, जो कुछ एनिमल्स में होता है कुछ में नहीं होता, वो हम अभी हम देखने वाले हैं। सो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन आपने ऑर्गन लेवल लिखना है। और ये मोटाइल होते हैं नेचर के अंदर, यानी ये मूव कर सकते हैं। उसकी बड़ी वजह क्या है कि इनके अंदर जो तीसरी लेयर आई है ट्रिप्लोब्लास्टिक में, जो mesoderm आई है, mesoderm के जो टिश्यूज़ हैं वो मसल टिश्यू बनाते हैं, आप जानते हैं। सो इनके अंदर मसल मौजूद होते हैं, मसल के स्ट्रक्चर्स बनना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये मूव कर सकते हैं। और स्ट्रक्चर की अगर बात की जाए तो अभी हम स्ट्रक्चर की तरफ आते हैं, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो फ्री लिविंग होते हैं, फ्री लिविंग platyhelminthes, उनकी बॉडी के अंदर digestive system मौजूद होता है, जबकि जो पैरासाइट होते हैं, जो होस्ट पर डिपेंड करते हैं, होस्ट की बॉडी से खुराक लेते हैं, उनकी बॉडी के अंदर digestive system नहीं होता, इसलिए वो फूड जो है वो डिफ्यूजन के ज़रिए लेते हैं। जैसे टैप वॉर्म हमारी इंटेस्टाइन के अंदर मौजूद होता है और उसके अंदर digestive system नहीं होता। उसकी वजह क्या है कि उसे एब्जॉर्ब हुआ हुआ या छोटे छोटे पार्टिकल में डिवाइड हुआ हुआ फूड जो है वो मिल रहा होता है और वो उस फूड को डायरेक्ट बॉडी से एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं, ठीक है। सो पैरासाइट ज़्यादातर, कुछ पैरासाइट्स ऐसे हैं जिनका digestive system है, बट मोस्टली पैरासाइट्स के अंदर digestive system नहीं होता। अब स्ट्रक्चर को ज़रा डिटेल से देखते हैं। ये हमारे पास पैरासाइट जो आ जाते हैं platyhelminthes, उसकी स्ट्रक्चर में कुछ एडवांस चीज़ें होती हैं, वो हम स्टडी करेंगे। बाकी स्ट्रक्चर इनकी फ्लैटन होती है या रिबन लाइक होती है। ये अगर मैं यहाँ पर लिख लूँ, ये हमारे पास टैप वॉर्म है, दिस इज़ टैप वॉर्म, ठीक है, रिबन लाइक स्ट्रक्चर होती है। और कुछ tapeworms ऐसे होते हैं जो बॉडी के अंदर 20-30 फीट तक लंबे हो सकते हैं और ये डिजीज़ भी काज करते हैं, डेफिनेटली पैरासाइट हैं। सो टैपवर्म के अगर माउथ वाली स्ट्रक्चर को देखें, वैसे तो माउथ इनका नहीं है, लेकिन जो एंटीरियर एंड है वहाँ पर अगर हम देखें तो हुक मौजूद होती है, बिल्कुल टिप पर जो स्ट्रक्चर होती है हुक होती है, उस पर इस तरीके से साइड पे जैसे कांटे लाइक स्ट्रक्चर होती है। और ये स्ट्रक्चर इसलिए डेवलप हुई है ताकि इंटेस्टाइन के अंदर ये इंटेस्टाइन को पकड़ के रख सकें और हमारी इंटेस्टाइन से ये आसानी से बाहर ना आ जाएं, ठीक है। और इसी तरीके से साइड पर सकर्स होते हैं जो कि आल्सो अटैचमेंट के लिए हेल्प करते हैं। और नीचे नेक आ गई और नीचे इनकी बॉडी होती है जहाँ से ये फूड लेते हैं और फूड को बाहर भी निकालते हैं, एक्सक्रीशन भी करते हैं और फूड को फूड की डाइजेशन या फूड की इंटेक भी कर रहे होते हैं, ठीक है। तो ये सिंपल एग्जाम्पल मैंने आपको पैरासिटिक platyhelminthes की दे दी। यहाँ पर हमारे पास सेकंड एग्जाम्पल है प्लेनेरिया। प्लेनेरिया आपको ऑल अराउंड द वर्ल्ड नज़र आएगा, पानी के अंदर, समुद्र के पानी के अंदर, fresh water के अंदर और मॉइस्ट लैंड के ऊपर, हर जगह आपको ये मिलेंगे प्लेनेरिया, ठीक है। नेकेड आई के साथ भी हम इन्हें देख सकते हैं आसानी के साथ। सो यहाँ पर मैं थोड़ी सी वीडियो आपको दिखा देता हूँ, इस टाइप के प्लेनेरिया होते हैं, ठीक है। ओके, प्लेनेरिया की जब हम स्ट्रक्चर देखते हैं तो यहाँ पर एक हेड होता है, ठीक है, हेड रीजन होता है, उसके अंदर आई स्पॉट होते हैं। ट्रू आइज नहीं होती बट आई स्पॉट होते हैं जो लाइट सिग्नल्स को डिटेक्ट करने के काबिल होती हैं, ठीक है। तो इस रीजन को हम आई स्पॉट बोलते हैं। ऑरिकल यानी ये सेंसरी सेंस करने में चीज़ों को, केमिकल सिग्नल्स और बाकी सिग्नल्स को सेंस करने में ये वाली स्ट्रक्चर्स हेल्प करती हैं, जो यहाँ पर एजेस बल्ब लाइक बने हुए हैं। फिर यहाँ पर अगर हम देखें तो यहाँ पर ये कैप सॉरी नेटवर्क है सेल्स का, कौन से सेल्स का, नर्व सेल्स का, ठीक है। सो नर्व सेल्स का जहाँ पर नेटवर्क सा बनता है, बहुत सारे सेल, नर्व सेल जहाँ पर इकट्ठे हो जाते हैं उसे हम गैंग्लियन कहते हैं, ठीक है। सो दिस इज गैंग्लियन, यहाँ पर मैं स्पेलिंग ठीक कर लूँ, L I O N, ganglion, ठीक है। और यही गैंग्लियन जो है वो कम्प्लेक्स लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर, अ, मॉडिफाई होके नर्वस सिस्टम या ब्रेन बना देता है, ठीक है, सिंपली। सो इसके अंदर गैंग्लियन के साथ इस तरीके से नर्व्स जो हैं या नर्वस सिस्टम नीचे बॉडी तक गया होता है और लेडर लाइक नर्वस सिस्टम होता है। सो ये एमसीक्यूज में आ जाता है कि प्लेनेरिया के अंदर जो नर्वस सिस्टम है लेडर लाइक होता है, यहाँ पर इस तरीके से कनेक्टेड है, दो लाइनें नीचे तक नर्व्स की गई हुई हैं और यहाँ पर ये आपस में लेडर की तरह कनेक्टेड भी है, ठीक है। फिर इसकी स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर के अंदर हम देखें, एक तो पतली स्ट्रक्चर है, ठीक है, फ्लैटन बॉडी है, और यहाँ पर सेंट्रल कैविटी है जिसे हम गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी बोलते हैं, यानी इनका digestive system है एक किस्म का। यहाँ पर फूड आएगा, फूड की डाइजेशन होगी। फूड कहाँ से आएगा, इनकी एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होती है जिसे pharynx कहा जाता है, जिसके एंड पे एक होल होता है जहाँ से ये खुराक को इंटेक करते हैं और डाइजेशन होती है, और वो फूड जो अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल है वो फिर इसी रास्ते से बाहर निकलता है। सो फूड का इंटेक और बाहर निकालना, इजेशन कहाँ से हो रहा है, pharynx से हो रहा है। सो pharynx को हम इनका माउथ एंड एनस बहुत कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इनकी बॉडी के अंदर आपको एक्सक्रीटरी सिस्टम भी नजर आएगा, जो जहाँ पर एंड पर मैंने दिखाया हुआ है। एक्सक्रीटरी सिस्टम में बेसिकली होता क्या है, एक्सक्रीशन क्या है, मेटाबॉलिक वेस्ट जो बॉडी के अंदर बनते हैं उसे बॉडी से बाहर निकालना, ठीक है। आपने डाइजेशन वाले एक्सक्रीशन को मिक्स नहीं करना। excretory सिस्टम या एक्सक्रीशन क्या होता है, मेटाबॉलिक वेस्ट का बॉडी से बाहर निकलना, और इजेशन क्या होता है, जो अनडाइजेस्ट फूड होता है उसका बॉडी से बाहर निकलना। वो कहाँ से निकल रहा है, pharynx से निकल रहा है। और जबकि जो मेटाबॉलिक वेस्ट है वो excretory सिस्टम इनके अंदर होता है, जिसे प्रोटोनेफ्रीडिया हम बोलते हैं। सो उसके थ्रू होता है। अभी हम देखने वाले हैं, उसकी स्ट्रक्चर की तरफ आएंगे। So gastrovascular cavity, nervous system, excretory system हो गया, pharynx भी हो गया, गैंग्लियन और ये सारी स्ट्रक्चर हमने डिस्कस कर ली। अब excretory सिस्टम क्योंकि थोड़ा सा इस पर फोकस दिया जाता है इसलिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। excretory सिस्टम को जब हम देखते हैं तो excretory सिस्टम मिलकर बना होता है फ्लैम सेल से। फ्लैम सेल इसको क्यों नाम दिया जाता है कि इस सेल के इस एक साइड पर इस तरीके से सिलिया मौजूद होते हैं और वो फ्लिकर कर रहे होते हैं, और जब हम microscope के अंदर देखते हैं तो ये फ्लिकरिंग फ्लैम की तरह, आग की लपट की तरह हमें नजर आती है, ठीक है। सो ये फ्लैम सेल आ गया, फ्लैम सेल का न्यूक्लियस आ गया, ये सिलिया आ गई, सो ये एक फ्लैम सेल बन चुका है। फ्लैम सेल के बाहर इस तरीके से कुछ ट्यूब की स्लिट्स होती हैं जहाँ पर सुराख होता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हॉल है, इसे हम स्लिट बोलते हैं। इससे क्या होता है, बाहर इनकी बॉडी से जो वेस्ट होता है ना वो ट्रेवल करता है फ्लेम सेल की तरफ, और यहाँ पर ट्रेवल करता है और सिलिया मूव करते हैं उस वेस्ट को इस तरीके से ट्यूब की तरफ भेजते हैं, ट्यूबुलर नेटवर्क की तरफ भेजते हैं, यानी इनका excretory सिस्टम ट्यूब्यूल टाइप का होता है। सो यहाँ पर वेस्ट जब आता है तो यहाँ पर इनका जो ट्यूब्स हैं वो बॉडी से बाहर, यहाँ पर बॉडी से बाहर छोटे छोटे पोर से बने होते हैं, जिन pores को excretory pores और नेफ्रीडियो पोर कहा जाता है। नेफ्रीडिया या प्रोटोनेफ्रीडिया, नेफ्रॉन इससे निकला है, यानी किडनी के, किडनी का फंक्शन परफॉर्म करना।
सो फिर से मैं आपको बताता हूँ, यहाँ से वेस्ट ट्रेवल किया inside the flame cell, flame cell के सिलिया ने उस वेस्ट को आगे भेजा ट्यूब्स की तरफ, ट्यूब्स ने क्या किया उस वेस्ट को प्रोटोनेफ्री, नेफ्रीडियो पोर या excretory पोर की तरफ भेजा। Excretory pore जो है वो इनकी बॉडी से बाहर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट की तरफ ओपन होता है और यहाँ से जो excretory waste product है वो बाहर बॉडी से निकल जाता है। सो ये इनका excretory system का फंक्शन इस तरीके से परफॉर्म होता है। सो होपफुली आपको स्ट्रक्चर समझ आ चुकी होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं। एक्सक्रीशन का मैंने आपको बता दिया फ्लेम सेल के जरिए हो रही है। रिस्पायरेशन इनकी बॉडी के अंदर डिफ्यूजन, क्योंकि इनके अंदर सर्कुलेटरी और रिस्पायरेटरी सिस्टम नहीं होता, इसलिए इनकी बॉडी के अंदर जो रिस्पायरेशन है वो डिफ्यूजन के जरिए होती है। इन्वायरमेंट से डिफ्यूजन आप जानते हैं वाटर के ज़रिए जो भी रिस्पायरेशन चलती है। ओके, रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो इनकी बॉडी के अंदर दो टाइप की रिप्रोडक्शन आपको मिलेगी platyhelminthes में, asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction further दो टाइप की है, by fission and by fragmentation. Fission आप जानते हैं दो चीज़ों का अलग हो जाना, सेपरेट हो जाना। तो यहाँ पर प्लेनेरिया जो है फिशन कर रहा होता है। सो इस तरीके से एक प्लेनेरिया से दूसरा प्लेनेरिया बनता है और वो डिवाइड हो जाते हैं, दो प्लेनेरिया अलग हो जाते हैं। एक्सक्यूज मी, ठीक है, दो प्लेनेरिया अलग हो गए। फ्रेगमेंटेशन क्या है कि अगर आप प्लेनेरिया को कट करते हैं, और याद रखिए ये वाहिद एनिमल है जिसके अंदर रीजनरेशन की मास्टर या माइंड ब्लोइंग कैपेबिलिटी है, ठीक है। यानी आप इसके जितने भी पीसेस कर देंगे, let's suppose हम इसके एक दो तीन चार पीसेस कर देते हैं, तो इसका हर पीस एक न्यू प्लेनेरिया बना देगा। यानी इसके अंदर इतने स्टेम सेल्स होते हैं कि ये दोबारा से एक न्यू ऑर्गेनिज्म बना देते हैं, ठीक है। सो इसे आप किल नहीं कर सकते, जब इसे काटेंगे तो ये नया एनिमल बन जाएगा, बल्कि आप जब इसे काटेंगे तो इसकी एक्चुअल में आप नंबरिंग इंक्रीज़ कर रहे हैं। सो सेक्सुअली ये कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं flatworms, इनके अंदर जो रिप्रोडक्शन है वो इंटरनल होती है, यानी बॉडी से बाहर नहीं होती, इंटरनल होती है, बॉडी के अंदर होती है। और ये एनिमल्स क्या हैं, हर्मोफ्रोडाइट हैं, और आप हर्मोफ्रोडाइट अच्छे से जानते होंगे, यानी एक ही एनिमल के अंदर जब दोनों टाइप के गैमीट्स प्रोड्यूस हो रहे हों, मेल एंड फीमेल दोनों गैमीट्स प्रोड्यूस हो रहे हों, ऐसे एनिमल्स कौन से होते हैं, हर्मोफ्रोडाइट होते हैं। यानी ये स्पर्म्स भी प्रोड्यूस करते हैं। एक ही एनिमल, जैसे प्लेनेरिया के एग्जांपल कर लें हम, प्लेनेरिया के अंदर एग भी प्रोड्यूस हो रहे होते हैं एंड स्पर्म्स भी प्रोड्यूस हो रहे होते हैं। बट मोस्टली होता क्या है कि एक प्लेनेरिया से स्पर्म निकल के बाहर जाते हैं, दूसरा प्लेनेरिया क्या करता है, उन स्पर्म्स को इनटैक करता है और उसके अंदर जो एग्स बन रहे होते हैं उनके अंदर एग्स के साथ स्पर्म्स फ्यूज़ होते हैं, जाइगोट बनता है, जाइगोट से लार्वा बनता है, लार्वा बॉडी से बाहर निकलता है और एक न्यू ऑर्गेनिज्म बन जाता है। सो, तकरीबन सारी चीज़ें मैंने कवर कर ली हैं। होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।